Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 19th of January 2024. तो गाइस आज है तारीख 19 January 2024 और है फ्राइडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education UPSC. As you can see guys आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। यहाँ पर आपको डेली बेसिस पे लेक्चर का पीडीएफ मिल जाएगा। नाउ हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है नाउरू देश को कहाँ पर है एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2015 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, Which one of the following countries of South West Asia does not open out to the Mediterranean Sea? या फिर सिंपल शब्दों में बात करें तो नीचे ऑप्शन में जो आपको चार अलग अलग देशों के नाम दिए गए हैं, इनमें से कौन सा एक ऐसा देश है जो मेडिटेरेनियन सी के साथ में अपने बॉर्डर्स को शेयर नहीं करता है? Option number A Syria, B Jordan, C Lebanon या फिर डी इजराइल। तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूं। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहां पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो दोस्तों हर साल यहाँ पर एक इंडेक्स रिलीज होता है जिसको हम कहते हैं ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स। आप उनकी वेबसाइट पर जाकर चेक भी कर सकते हो। यह इंडेक्स हमको यह बताता है कि दुनिया में कौन-कौन से देश हैं जिनकी मिलिट्री सबसे ज़्यादा पावरफुल है, यानी कि मोस्ट पावरफुल कंट्रीज़ का पूरा स्टेटस यहाँ पर यह इंडेक्स हमको दिखाता है। तो 2024 के अंदर में कौन-कौन सी कंट्रीज़ हैं जो मोस्ट पावरफुल मिलिट्री के साथ में स्टैंड करती हैं, वो सब कुछ यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स इसको लेकर ऑलरेडी पब्लिश हो चुके हैं। फॉर एग्जाम्पल आपके सामने इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है कि 2024 के अंदर जो मिलिट्री स्ट्रेंथ रैंकिंग्स है वो आ चुकी हैं। जो अमेरिका है वो सबसे ज़्यादा पावरफुल कंट्री की तरह दिखाया गया है और इंडिया फोर्थ पोजीशन पर है चाइना के पीछे, यानी चाइना जो है इंडिया से काफ़ी आगे है। और फिर हम अपने नेबर कंट्रीज़ की बात करेंगे, फॉर एग्जांपल पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान नवे नंबर पर है, दसवें नंबर पर इटली है। अब इन चीज़ों को कैसे डिफाइन किया जाता है, भारत की जो मिलिट्री पावर है वो कहाँ पर स्टैंड करती है, हर एक एस्पेक्ट को यहाँ पे बहुत डिटेल से हम डिस्कस करने वाले हैं। आपने बहुत ध्यान से चीज़ों को सुनना है। तो दोस्तों भारत के पास दुनिया की चौथी सबसे ताकतवर सेना है।
और अमेरिका की अगर हम सेना की पूरी क्षमता देखते हैं, इस मामले में अमेरिका सबसे आगे निकल जाता है। और यही सब डेटा जो है हमारा ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स रिलीज करता है। और अब की बार 2024 का जो ये इंडेक्स आया है, इसमें सभी कंट्रीज़ की जो रैंकिंग है वो 145 कंट्रीज़ में से, यानी 145 कंट्रीज़ का सारा का सारा डेटा कलेक्ट किया गया है। ठीक है, ये बात आपने ध्यान में रखना है। तो इन 145 कंट्रीज़ की जो क्षमताएं हैं, उनकी मिलिट्री को लेकर कैपेसिटीज़ हैं, वो सब कुछ यहाँ पर डिस्कस की गई हैं। और इस लिस्ट को अगर हम देखते हैं दोस्तों, तो सबसे पहले आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पर अमेरिका, नंबर 2 पर है रशिया, नंबर 3 पर है चाइना, नंबर 4 पर है भारत और नंबर 5 पर है साउथ कोरिया। तो ये दोस्तों स्टार्टिंग के टॉप 5 कंट्रीज़ है जिनकी मिलिट्री स्ट्रेंथ बहुत ही ज़्यादा पावरफुल आपको नज़र आएगी। ठीक है, ये बात आपको क्लियर हो गई। यानी मिलिट्री के मामले में ये दुनिया के 5 सबसे ज़्यादा ताकतवर देश हैं। अभी हम स्पेसिफिकली भारत की भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ कंपैरिजन से ज़रा वो भी जान लेते हैं। जैसे दोस्तों अगर आप भारत की बात करोगे तो हमारे पास में 25.27 लाख पैरामिलिट्री सैनिक आज के समय पर प्रेजेंट हैं। और पाकिस्तान से अगर तुलना की जाए तो हमारे पास में उनसे लगभग 3 गुना ज़्यादा सैनिक प्रेजेंट है। क्योंकि भारत के पास अगर पैरामिलिट्री फोर्स की बात करोगे तो वो भी पाकिस्तान से ज़्यादा है। भारत की पैरामिलिट्री फोर्स में लगभग 25,27,000 सैनिक प्रेजेंट हैं। वहीं पर अगर आप पाकिस्तान की इनकी संख्या देखोगे तो केवल 5 लाख है। तो यहाँ पे कंपैरिजन करते हैं तो इंडिया काफ़ी आगे है। बाकी टैंकर्स की, लड़ाकू विमान की बात करेंगे तो उसमें भी इंडिया के पास में ज़्यादा टैंकर्स, ज़्यादा लड़ाकू विमान, ज़्यादा अटैक हेलीकॉप्टर्स वगैरह आपको देखने को मिल जाते हैं। तो पाकिस्तान काफ़ी पीछे रह जाता है, लेकिन हमें यहाँ पर ऑनेस्टली पाकिस्तान से कंपैरिजन ना करके चाइना से करना चाहिए, क्योंकि चाइना अभी भी इंडिया से बहुत आगे है इस पर्टिकुलर डिफेंस सेक्टर के अंदर में। ठीक है, ये बात आपको क्लियर हो गई। अब दोस्तों जैसे मैंने बोला 145 कंट्रीज़ का ये इंडेक्स था, तो टॉप की 5 कंट्रीज़ तो आपने ध्यान में रखनी है कि भैया टॉप 5 कंट्रीज़ कौन-कौन सी हैं, रट लेना इसको, वन डे एग्जामिनेशन में आपसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है। तो फर्स्ट है अमेरिका, सेकंड है रशिया, थर्ड है चाइना, फोर्थ है भारत और फिफ्थ है साउथ कोरिया। तो ये हो गई टॉप की 5। और लास्ट की 5 यानी इकतालीसवें, बयालीसवें, तैंतालीस, चवालीस और 45 नंबर पर कौन-कौन से देश हैं, ज़रा ये भी आपने पता होना चाहिए। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे सबसे लास्ट में आ जाता है भूटान। भूटान की जो सेना है वो दुनिया की सबसे कमज़ोर सेना की तरह दिखाई गई है इस इंडेक्स के अंदर में। ठीक है, भूटान से पहले यानी भूटान के ऊपर आप देख पाओगे तो वो है मालदोवा, उसके बाद सूरीनेम, सोमालिया, फिर उसके बाद में आ जाता है बेनिन। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे आप देख पाओगे। तो अच्छा, बेनिन जो है 141वें स्थान पर है, फिर 142वें पर यहाँ पे सोमालिया है, 143वें पे अगर आप देख पाओगे तो वो है सूरीनेम, 144वें पे है मोल्दोवा और 145वें पे यहाँ पर अगर आप देखोगे तो वह आ जाता है भूटान। तो इस तरीके से यहाँ पर आप लास्ट की कंट्रीज़ के बारे में भी थोड़ा बहुत ध्यान में रख सकते हैं।
अब यहीं पर दोस्तों इंडिया के बारे में थोड़ा डिटेल से जानते हैं कि भारत की सेना की जो क्षमता है आज के समय पर उसकी स्थिति क्या है। पहले हम बात करेंगे अपनी आर्मी की यानी थल सेना की। तो थल सेना के पास में जो आज के समय पर टैंकर प्रेजेंट हैं, टैंक्स, हम यहाँ पर टैंक्स की बात कर रहे हैं, आपको ये क्लियरली दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो हमारे पास में कितने टैंक हैं, 4614। फिर व्हीकल्स की बात करेंगे तो वो है 1,50,248। फिर है ऑटोमेटिक तोपें, और तोप की जब बात करते हैं तो वो है 140। मैनुअल तोप की बात करेंगे तो वो है 3243। रॉकेट आर्टिलरी की बात करेंगे तो वो है 702। तो ये दोस्तों यहाँ पर कुछ कैपेसिटीज़ हैं थल सेना की, अब सब कुछ नहीं है लेकिन यहाँ पर कुछ मोटा मोटा डेटा हमारे सामने है। फिर बात करते हैं हम लोग अपने एयरफोर्स की यानी वायुसेना की। तो वायुसेना के पास में जो लड़ाकू विमान आज के समय पर प्रेजेंट है वो है 606 और अटैक वाले एयरक्राफ्ट जो हैं वो 130 हैं। ट्रांसपोर्ट के लिए 264 है और ट्रेनर एयरक्राफ्ट 351 है। टैंक फ्लीट यहाँ पर आपको 6 देखने को मिलेंगे। अटैक हेलीकॉप्टर भी 40 के आसपास प्रेजेंट है। ये बात हो गई वायुसेना की। अब बात करते हैं हम लोग अपनी नेवी की यानी कि नौसेना की। तो नौसेना के पास में दो बड़े बड़े एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, सबको पता है दोनों के नाम है ना, विक्रमादित्य और विक्रांत। तो दोनों एयरक्राफ्ट कैरियर को आप देखोगे होते तो इंडिया के पास में दो एयरक्राफ्ट कैरियर हैं। डिस्ट्रॉयर की बात करेंगे तो टोटल 12 डिस्ट्रॉयर हैं। फ्रिगेट्स की बात करेंगे टोटल 12 फ्रिगेट्स हैं। ये सब ना देखो आपको पता होना चाहिए कि जो हमारे फ्रिगेट्स होते हैं, डिस्ट्रॉयर होते हैं, कॉर्वेट होते हैं, ये सब लड़ाकू जहाज़ हैं, बट इनके साइज़ के बीच में डिफरेंस हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल फ्रिगेट्स और डिस्ट्रॉयर की बात करेंगे तो दोनों लड़ाकू जहाज़ हैं, दोनों जंग में उतर सकते हैं, लेकिन फ्रिगेट जो है साइज़ में थोड़ा सा छोटा होता है, डिस्ट्रॉयर साइज़ में थोड़ा सा बड़ा होता है। समझ गए इस बात को। अब उसी तरीके से हम बात करेंगे सबमरीन की, पनडुब्बियों की, तो इंडिया के पास में टोटल 18 सबमरीन्स हैं। पेट्रोलिंग वेसल की जो दस्तक मारने वाले जहाज़ हैं वो लगभग 137 के आसपास आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। ये कुछ मोटा मोटा यहाँ पर अनुमान लगाकर आपको जो डेटा है वो दिया गया है। I hope आपको सारी चीज़ें बढ़िया तरीके से क्लियर हो चुकी हैं regarding global fire power index. चलिए आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। हमारे The Hindu newspaper के अंदर में एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल छपा हुआ है जिसको हम जीएस पेपर नंबर 3 एनवायरनमेंट के साथ में लिंक करेंगे। हुआ क्या है, तो जो इंडियन वल्चर है दोस्तों, ये वल्चर यानी गिद्ध की बात कर रहे हैं, बहुत कमी से दिखाई पड़ता है, ठीक है। वल्चर गिद्ध है, ईगल चील है। अब यहाँ क्या होता है, कई बार हम यहाँ पर हिंदी के बीच में कंफ्यूजन कर जाते हैं। हुआ क्या, थाने के अंदर दोस्तों एक इंडियन वल्चर उड़ता हुआ नजर आया। कहोगे इसमें कौन सी बड़ी बात है, मतलब इतनी छोटी छोटी चीज़ें क्या हम कवर करेंगे, क्या एग्जामिनेशन में ये कुछ चीज़ें पूछी जाएंगी क्या? नहीं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे ये जो इंडियन वल्चर है ये इतना ज़्यादा न्यूज़ में क्यों है, उसके पीछे का रीज़न यह है कि थाने में जो अभी ये स्पॉट किया गया है वल्चर, वो 20 साल बाद किया गया है, 2 डिकेड्स बाद। इस वजह से दोस्तों ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जामिनेशन के लिए, यानी इतने सालों में पहली बार ये वहाँ पे दिखाई पड़ा। तो जब बात करते हैं इंडियन वल्चर की, तो वो कौन सा वल्चर है, वो आपको ये फोटो में दिख रहा होगा, इसका नाम है जिप्स इंडिकस।
ये एक ओल्ड वर्ल्ड वल्चर है जो कि एशिया के अंदर में पाया जाता है, ठीक है। इसको हम लोग इंडियन लॉन्ग बिल्ड वल्चर के नाम से भी जानते हैं क्योंकि इसकी जो चोंच होती है वो काफ़ी ज़्यादा लंबी होती है। मीडियम साइज़ का वल्चर है और मोस्टली क्या करता है, जो डेड एनिमल्स होते हैं, कई बार जानवर मर जाते हैं, है ना, तो उन जानवर की डेड बॉडीज़ को खाने का काम करता है और इसकी वजह से एनवायरनमेंट के अंदर जो प्रॉब्लम्स फैलती हैं, बीमारियां फैलती हैं, वो भी रुक जाती हैं क्योंकि कई बार डेड जानवर पड़े रहते हैं, है ना, उनमें से कई सारी जो बीमारियां हैं, डिजीज़ हैं, वो यहाँ पे प्रोड्यूस होने लगती हैं। तो वो सारी चीज़ों को आप कह सकते हो कंट्रोल कर सकता है। तो एनवायरनमेंट के लिए भी यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल माने जाते हैं वल्चर्स। और जब बात करते हैं इंडियन वल्चर की, तो इन प्रजातियों में जो फीमेल वाली स्पीशी होती है वो मेल से थोड़ी सी छोटी होती है साइज़ में, ये यहाँ पर बताया गया। अब बात करेंगे डिस्ट्रीब्यूशन की, क्योंकि नाम इंडियन वल्चर है तो क्या केवल इंडिया में पाई जाती है, क्वेश्चन बन सकता है। ऐसा नहीं है दोस्तों, ये इंडियन वल्चर पाकिस्तान और नेपाल में भी देखने को मिलता है। हैबिटेट की बात करेंगे, कहाँ पे रहना पसंद है, तो इन गिद्धों को जो सवानास फॉरेस्ट है दोस्तों वहाँ पे रहना पसंद है, ठीक है। उसके अलावा जो कल्टीवेटेड एरियाज होते हैं उसके आसपास रहना पसंद है। पता है प्रॉब्लम यह है कि एक आपने ये न्यूज़ देखी ली कि भाई 20 साल में पहली बार यहाँ पर एक वल्चर दिखाई पड़ा। उसके पीछे का रीज़न क्या है दोस्तों? एक ज़माना हुआ करता था जब इन गिद्धों को आराम से देखा जा सकता था हर तरफ, लेकिन आज बहुत ही ज़्यादा मुश्किल से गिद्ध मतलब नज़र भी नहीं आते हैं। रीज़न क्या है? इनकी पॉपुलेशन पूरी तरह से ख़त्म हो चुकी है, बहुत ही कम मात्रा में ये जो गिद्ध हैं वो बचे हुए हैं। और इनकी पॉपुलेशन ख़त्म होने के पीछे का एक सबसे बड़ा मेजर कारण, देखो कारण बहुत सारे हैं, उनमें से एक मेजर कारण यह है कि कई बार यहाँ पर ये जो वल्चर हैं वो क्या करते हैं, डेड बॉडीज़ को खाते हैं जैसे मैंने बोला। और कई बार क्या होता है, जैसे मान लो यहाँ पर जो हमारी लाइव स्टॉक है, गाय है, भैंस है, लोग यहाँ पर उनको पालते हैं, है ना, कभी उन गाय भैंसों की तबीयत ख़राब हो जाती है तो उनको यहाँ पर पेन किलर वगैरह दिया जाता है जिसका नाम है डिक्लोफेनेक नाम, ठीक है, डिक्लोफेनेक का नाम आपने सुना होगा, ये यहाँ पर उनको दिया जाता है। अब क्या होता है, डिक्लोफेनेक देने के बावजूद भी मान लो यहाँ पर वो गाय भैंस या नहीं बच पाई, ठीक है, तो उसकी जो डेड बॉडी है, अगर वो डेड बॉडी ये एक वल्चर खाना शुरू कर दे तो वो डिक्लोफेनेक उस वल्चर के अंदर पहुंच जाएगा। और ये जो सारी रिसर्चेस हैं वो यहाँ पे कंफर्म कर चुकी हैं कि डिक्लोफेनेक जैसे ही वल्चर के पेट में जाएगा, वल्चर का डाइजेस्टिव सिस्टम पूरी तरह से खराब हो जाएगा और इसकी वजह से यहाँ पर इनकी डेथ हो जाएगी। तो ये भी एक मेन कारण आपको देखने को मिल जाता है डिक्लोफेनेक, जिसका यूज़ हम लोग करते हैं अपने लाइव स्टॉक में। और उसके बाद यहाँ पे अगर लाइव स्टॉक नहीं बच पाता है तो उसकी डेड बॉडी को अगर वल्चर खाता है तो वल्चर की भी जान चली जाती है। ये भी एक मेन रीज़न है। वैसे रीज़न कई सारे हैं, है ना, डिफॉरेस्टेशन, है ना, जानवरों के हैबिटेट में घुसना, डेवलपमेंट्स करना, बट ये भी एक मेजर रीज़न है। और जब बात करते हैं इंडियन वल्चर की तो उसका कंजर्वेशन स्टेटस क्या है ये ध्यान में रखना है। आईयूसीएन के रेड लिस्ट में इसको क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में कवर किया गया, यानी कि बहुत ही ज़्यादा खतरे में है ये।
बहुत ही कम प्रजाति, सॉरी बहुत ही कम पॉपुलेशन यहाँ पर इसकी बची होगी, बहुत ही कम संख्या में बचा है ये, इसलिए यहाँ पर इसको क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में कवर किया गया है। वैसे आपको मैं बता दूं, भारत के अंदर में वल्चर की स्पीशीज़ की जब बात की जाती है तो टोटल 9 प्रजातियां पाई जाती हैं, ठीक है। और अभी हमने जिस प्रजाति की बात की है वो यहाँ पर कौन सा है, वो इंडियन वल्चर है, ठीक है, जिप्स इंडिकस, यानी कि ये थर्ड नंबर पर जो मेंशन करा हुआ है, long billed vulture, critically endangered category में है ये। बाकी ये सारी स्पीशीज़ भी इंडिया में देखने को मिलती हैं। ओरिएंटल वाइट बैक वल्चर, ये भी क्रिटिकली एंडेंजर्ड में है। Slender billed vulture critically endangered. जैसे मैंने बताया कि जो पॉपुलेशन है वल्चर्स की वो बहुत ही ज़्यादा कम हो चुकी है। इंडिया में इनकी 9 स्पीशीज़ पाई जाती हैं। ये सारी की सारी 9 स्पीशीज़ का प्रॉपर चार्ट है, आप इसको एग्जाम से जाने से पहले एक बार गो थ्रू कर सकते हो। बाकी जैसे मैंने आपको बताया कि वल्चर्स के पॉपुलेशन के कम होने के पीछे का रीज़न क्या है, एक तो वही पेन किलर जिसकी हम बात कर रहे थे, डिक्लोफेनेक, ये आप देख पाओगे इसकी चर्चा हो ही गई है। बाकी यहाँ पर इनका जो नेचुरल हैबिटेट है लगातार वो ख़त्म हो रहा है, ह्यूमन एक्टिविटीज़ बढ़ रही हैं, डेवलपमेंट्स हो रहे हैं, कई बार यहाँ पर बिजली के करंट की वजह से भी यहाँ पर इन वल्चर की डेथ हो जाती है। तो ये इनकी थ्रेट्स की बात हो गई। अब आगे आते हैं। इतना फोकस इसके ऊपर इसलिए किया गया क्योंकि UPSC ने इंटरेस्टिंग तरीके से 2012 में एक प्रश्न आपसे पूछ लिया। प्रश्न क्या था कि जो वल्चर हैं जो कि इंडिया में काफ़ी कॉमन हुआ करते थे कुछ साल पहले, लेकिन आज के समय पर बहुत मुश्किल होता है वल्चर को देख पाना, उसके पीछे का रीज़न क्या है? ये आपको कुछ रीज़न दिए गए, तो आपने अगर पढ़ा होता इसके बारे में तो आप आराम से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे। और बी वाला यहाँ पर इसका सही उत्तर है। मेन रीज़न क्या है कि भाई एक दवाई दी जाती है कैटल ओनर्स के थ्रू अपने कैटल्स को, उनको डिजीज़, उनकी बीमारी ठीक करने के लिए, और उसी की वजह से यहाँ पर क्या होता है, ये जो वल्चर्स इनकी जान चली जाती है। समझ गए? तो अभी जो मैंने आपको समझाया इस तरीके से क्वेश्चन बन चुका है। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हो, आपके पास भी एक बढ़िया मौका है इसको ज्वाइन करने का। यहाँ पर डेली बेसिस पे करंट नोट्स के पीडीएफ वगैरह आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे अभी हमने आर्टिकल डिस्कस किया, अब इस आर्टिकल में आप ये देख पाओगे हमारे काम का कुछ इतना है नहीं, लेकिन इसके पीछे का जो बैकग्राउंड डेटा है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब ये कुछ लिखने बैठोगे तो बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा, बाकी की पढ़ाई कब होगी, इन पीडीएफ्स को स्टोर करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो इसका एक सोल्यूशन यही है कि इस ग्रुप में आपको एक बहुत ही ज़्यादा सिंपल फॉर्म में पीडीएफ दिया जाता है और उसमें सारे के सारे जो नोट्स हैं वो प्रिंटेड फॉर्म में आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं। यानी एक ऐसा पीडीएफ जिसका आप प्रिंट आउट वगैरह भी आराम से निकलवा सकते हो, अपने आप में रखकर पढ़ सकते हो। दूसरा इसका इंपॉर्टेंट फीचर ग्रुप का यह है कि जितना भी करंट अफेयर है इसमें सारा का सारा सिक्योरली स्टोर रहता है। आपने इधर उधर स्टोरेज का इशू जब हो जाता है, यार ये स्टोर करके रखें वो स्टोर करके रखें, ऐसा इशूज़ होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा कोई भी इशू नहीं है, आपके पास में अनलिमिटेड ऑप्शन है, डेट वाइज सारे पीडीएफ पड़े हैं, किसी भी तारीख का पीडीएफ डाउनलोड करो, पढ़ो, डिलीट कर दो और कोई इशू नहीं होगा, सारा कंटेंट उसमें सिक्योर है।
इस ग्रुप को ज्वाइन करने का जो फी पेमेंट है वो भी बहुत मिनिमम है, just four nine nine for the life time access. या जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आप 499 में इस ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हैं और गारंटी है कुछ समय बाद ही आपका यहाँ पर जो अमाउंट है वो रिकवर हो जाएगा। आप खुद यहाँ पर इस चीज़ को फील कर पाओगे, लेकिन बेनिफिट्स तो आपको मिलते रहेंगे ना आगे भी। और इस ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए करना क्या होगा, तो व्हाट्सएप पर जाना है, यहाँ पर आपको एक नंबर दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight, इस नंबर पर मैसेज कर देना कि हाँ I want to join this group. आपको वहाँ पे पेमेंट का प्रोसेस दिया जाएगा और पेमेंट के प्रोसेस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको यहाँ पर डेमो वीडियो का लिंक भी दिया जाएगा। आप पूरे डेमो वीडियो को चेक कर सकते हो, ठीक है, कि मुझे किस तरीके से फ़ायदे होंगे इस ग्रुप में जुड़कर। अपने आप को सेटिस्फाई करने के बाद में जाकर अपना ये आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ठीक है। बाकी दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट होती है यार, मेक श्योर क्या करो, वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर दिया करो। एक छोटा सा टारगेट रहता है हमारा 5000 लाइक्स का, प्लीज़ आप उसको सपोर्ट कर सकते हैं। चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल भी एग्जाम के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हुआ क्या है, जो आईसीएमआर है, Indian Council of Medical Research, इन्होंने यहाँ पर क्या किया है, पहली बार, ध्यान रखना, अब ऐसी कोई चीज़ होती है ना, जैसे आपने देखा 20 साल में पहली बार वल्चर दिखाई दिया और ये पहली बार ये वाला काम भी हो रहा है जो अभी हम डिस्कस करेंगे, तो ऐसी चीज़ें ज़्यादा पूछी जाती हैं एग्जामिनेशन के अंदर, आपने कई बार देखा भी होगा। तो आईसीएमआर क्या कर रहा है, इन्होंने यहाँ पर जो हमारी करंट आज के समय की जो नेशनल एसेंशियल डायग्नोस्टिक लिस्ट है इसको रिवाइज किया है, वो भी पहली बार फर्स्ट टाइम रिवाइज किया है, जिस वजह से ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। अब ये लिस्ट कौन सी है, यह है नेशनल एसेंशियल डायग्नोस्टिक्स लिस्ट। दोस्तों किसी की कोई बीमारी होती है तो आप जाते हो चेकअप करवाने के लिए, है ना, आपका डायग्नोसिस होता है, उसी को यहाँ पर हम लोग बोलते हैं डायग्नोस्टिक, डायग्नोस्टिक टेस्ट होता है एक, है ना, वो टेस्टिंग वगैरह होती है, उसी को बोलते हैं। तो जो भी इंपॉर्टेंट टेस्ट होते हैं कि भाई कौन कौन से इंपॉर्टेंट टेस्ट है, ज़रूरत टेस्ट, ज़रूरी टेस्ट हैं जिनके प्राइसेस ज़्यादा नहीं होने चाहिए, है ना, उनकी एक प्रॉपर लिस्ट तैयार की जाती है। तो ये लिस्ट है वो। अब क्या हो रहा है, इस लिस्ट को वापस से रिवाइज किया जा रहा है। हो सकता है कि भाई कोई और ज़्यादा बीमारी कॉमन हो गई हो तो उसके टेस्ट को भी इस लिस्ट में इंक्लूड किया जाए, ताकि उस टेस्ट के जो प्राइसेस हैं वो भी यहाँ पे हम थोड़ा सा कंट्रोल करके रख सकें। ये एक मेन रीज़न है नेशनल एसेंशियल डायग्नोस्टिक्स लिस्ट को रिवाइज करने का। चलिए डिटेल से डिस्कस करते हैं। तो खबर आप यहाँ पर इसके बारे में जान चुके हो कि भाई यहाँ पर इसमें कुछ नए नए टेस्ट को ऐड करना है और कुछ टेस्ट जिसकी ज़रूरत नहीं है वो डिलीट भी करना है, और ये फरवरी के एंड तक सारा काम कर कर समाप्त करना होगा। अब यहीं पर बात आती है कि जो ये नेशनल एसेंशियल डायग्नोस्टिक्स लिस्ट है ये है क्या। तो दोस्तों ये जो लिस्ट है इसके अंदर में कुछ एसेंशियल और जो बेसिक टेस्ट होते हैं उनको इंक्लूड किया जाता है, है ना। कॉमन टेस्ट जो होते हैं जो हम लोग करवाते रहते हैं कभी-कभी, तो उन सब कॉमन टेस्ट को यहाँ पर इस लिस्ट में रखा जाता है ताकि उसके प्राइसेस हर चीज़ को मेंटेन करके रखा जा सके। जो ज़रूरतमंद टेस्ट हैं बेसिकली हम उनकी बात कर रहे हैं, समझ गए। तो आईसीएमआर ने दोस्तों सबसे पहली बार इस प्रकार की जो एसेंशियल डायग्नोस्टिक लिस्ट है इसको कब रिलीज़ किया था? सो सबसे पहली बार इसको रिलीज़ किया गया था 2019 में, ताकि जो टेस्ट है ये हेल्थ टेस्ट हैं, हेल्थ चेकअप्स हैं, एसेंशियल इंपॉर्टेंट वाले, उनको प्रॉपर अवेलेबल करवाया जा सके। और इस लिस्ट के अंदर में दोस्तों प्रॉपर जो लैबोरेटरी टेस्ट वगैरह है उसको भी इंक्लूड किया गया है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर जो टेस्ट हैं, चाहे वो हमारी नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ हो, चाहे वो कम्युनिकेबल डिजीज़ हो, ठीक है, फैलने वाली बीमारी हो या फैलने वाली ना बीमारी हो, तो दोनों ही बीमारियों को दोस्तों यहाँ पर इन दोनों के अगर कोई टेस्ट होते हैं तो उन सभी टेस्ट को यहाँ पर इस लिस्ट में रखा गया है। फॉर एग्जाम्पल कुछ टेस्ट तो स्पेसिफिक बीमारी को लेकर हैं, एचआईवी का टेस्ट हो गया, हेपेटाइटिस, ट्यूबरक्लोसिस, डेंगू, मलेरिया, है ना, एरिया एंडेमिक डिजीज हो गई, तो इन सब के प्रॉपर टेस्ट होते हैं। उनकी एक लिस्ट तैयार की जाती है कि भैया इसका टेस्ट सभी हेल्थ केयर सेंटर्स में होना अनिवार्य है और इतना प्राइस इसका सेट रहेगा, ज़्यादा किसी को लूटा ना जाए। और जो इंडिया है ये पहला देश बन चुका है जिसने इस प्रकार का एसेंशियल डायग्नोस्टिक लिस्ट को रिलीज़ किया, क्योंकि 2018 से अभी तक अगर हम बात करेंगे तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन लगातार रिकमेंड करता हुआ आया है कि भाई नेशनल एसेंशियल डायग्नोस्टिक लिस्ट को बनाओ, ऐसी लिस्ट अपने पास में रखो ताकि लोगों को प्रॉपर जो टेस्ट की फैसिलिटीज़ हैं वो मिल सकें और वो भी अच्छी कंडीशन में। तो इस प्रकार का जोर डब्ल्यू एच ओ की साइड से मिला और इंडिया पहला देश बना जिन्होंने इसको इम्प्लीमेंट किया। सवाल यह है कि जो ये एसेंशियल डायग्नोस्टिक टेस्ट्स होते हैं ये होते क्या हैं? तो दोस्तों यहाँ पर ये जैसे कोई कॉमन बीमारी चलती है ना, उसके जो टेस्ट हैं बहुत ज़रूरी टेस्ट हैं, वो आपको ये देखने को मिलेंगे, ठीक है। इन टेस्ट का मेन फोकस होता है हाई बर्डन डिजीज पर। जैसे मैंने बोला बीमारी जिसका बर्डन बहुत ही ज़्यादा है एक पर्टिकुलर एरिया में, बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है, बहुत कॉमन बीमारी है, है ना, तो उसके टेस्ट को यहाँ पर एसेंशियल डायग्नोस्टिक टेस्ट का नाम हम लोग यहाँ पर देते हैं, ठीक है। अब इंडिया का जो ये एसेंशियल डायग्नोस्टिक टेस्ट है, इसके बेनिफिट्स क्या हैं, फ़ायदे क्या हैं, इससे क्या होता है? इससे हमें पता चलता है कि आखिरकार ये जो टेस्टिंग होती है, डायग्नोस्टिक टेस्ट होता है, इसका इंपॉर्टेंट रोल कितना ज़्यादा है। प्लस यहाँ पर यही लिस्ट इंश्योर करती है कि भैया सभी सेंटर्स में अफोर्डेबल में, यानी कि कम मात्रा में, कम पैसों में यहाँ पर हर जगह पर ये टेस्ट को अवेलेबल करवाया जा सके, क्वालिटी वाला टेस्ट इंप्रूव रहे। ये जो एवोल्यूशन से ये क्या करेंगे, ये हमारे हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ को और ज़्यादा बढ़िया करेंगे, समझ गए। तो ये सारी रिकमेंडेशंस और ये सारा काम, ये जो लिस्ट है इसको रिवाइज किसने किया है, वो किया है आईसीएमआर ने। तो आईसीएमआर को नहीं छोड़ सकते, इसको भी पढ़ना होगा, प्रीलिम्स के लिए ये भी इंपॉर्टेंट है। तो यह है Indian Council of Medical Research, New Delhi में इसका मेन हेडक्वार्टर है। ये एक सबसे बड़ी बॉडी आपको देखने को मिल जाती है जिसका मेन काम है जो हमारा बायोमेडिकल रिसर्च है उसको प्रमोट करना, उसमें कोऑर्डिनेट करके काम करना। यानी पूरे दुनिया में अगर आप देखोगे बहुत पुरानी जो मेडिकल रिसर्च बॉडीज हैं उनमें से एक बॉडी आईसीएमआर भी है।
1911 में बात करेंगे, उस समय की जो सरकार थी उन्होंने इंडियन रिसर्च फंड एसोसिएशन को यहाँ पर सेटअप किया। इसका मेन ऑब्जेक्टिव यही था कि देश में मेडिकल रिसर्च को ज़्यादा प्रमोट किया जा सके, क्योंकि मेडिकल रिसर्च ज़रूरी होती है दोस्तों। और फिर देश की आज़ादी के बाद में काफ़ी सारे चेंजेस करेगा इस बॉडी में, और फिर इस ऑर्गेनाइजेशन को फाइनली 1949 में Indian council of medical research का नाम दिया गया। और जो ये पूरी बॉडी है इसको फंड वगैरह कहाँ से मिलता है, तो इसकी जो फंडिंग है वो हमारी भारत सरकार करती है ministry of health and family welfare के थ्रू, उसके माध्यम से। क्लियर हो गया आईसीएमआर के बारे में। चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल पर। एक और न्यूज़ आर्टिकल बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में है। यहाँ पे हम बात करने वाले हैं स्पेस मिशन के बारे में। GS paper number 3 science and technology के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बात करने वाले हैं चाइना के चांगी 6 मिशन के बारे में। ये जो चांगी 6 मिशन है दोस्तों, ये चाइना चांद पर भेजेगा और चांद से कुछ सैंपल्स उठाकर वापस पृथ्वी पर लेकर आएगा। तो क्या है पूरा मैटर, क्या होने वाला है, ध्यान रखना, क्वेश्चन बन सकता है चांगी 6 मिशन क्या पर्पज है इसका, ऐसा क्वेश्चन बन सकता है, या कौन से देश का मिशन है, तो ये तो बता ही दोगे चाइना का मिशन, लेकिन पर्पज क्या है ये भी पता होना चाहिए ना। चलिए बात करते हैं इसके बारे में। तो चाइना की जो नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन है उन्होंने हाल ही में अनाउंस किया कि जो चांगी 6 है ये इसका जो सैंपल है वो यहाँ पर कह सकते हो कि हम लेकर आएंगे, और अभी जो ये पूरा मिशन है इसको चांद पर भेजा जाएगा। हमारे 2024 के मतलब बीच में हो सकता है यहाँ पर इसको मून पर लैंड करवाया जाए। अब जो ये चांगी 6 मिशन है ये पूरी तरह से प्लान करके चलाया गया है। एक लैंडर डिज़ाइन है जो कि क्या करेगा, हमारे चांद के साउथ पोल पर, जहां पर भारत ऑलरेडी यहां पर उतर चुका है और पहला देश बना है चांद के साउथ पोल पर उतरने वाला। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो चाइना का चांगी 6 मिशन है इसको इस तरीके से डिज़ाइन किया है कि वो चा-, चांद के साउथ पोल पर जाएगा और वहां से सैंपल्स को उठाकर वापस से पृथ्वी पर लेकर आएगा। तो इस मिशन का मेन मकसद क्या है, मून पर लैंड करना, वहां से सैंपल इकट्ठा करना, पृथ्वी पर वापस आना और उस सैंपल के ऊपर रिसर्च करना और मून के जितने भी यहाँ पर दोस्तों कह सकते हो इन्फॉर्मेशन है जो छिपी हुई है हमसे, वो सारी इन्फॉर्मेशन को निकाल कर हमें प्रोवाइड करवाना। तो ये आप कह सकते हो कि एक इंपॉर्टेंट चीज़ होने वाली है जहाँ पे हम मून से इस प्रकार से सैंपल को रिट्रीव करेंगे। और जो ये मिशन है इसके अंदर केवल चाइना का ही रोल नहीं है, इसमें दोस्तों चाइना ने इंटरनेशनल कोलैबोरेशन किया है, कुछ और देशों के साथ में मिलकर यहाँ पे काम किया है। और वो इंटरनेशनल कोलैबोरेशन किससे किया है, यूरोपियन स्पेस एजेंसी से किया है और फ्रांस की स्पेस एजेंसी CNES से भी किया है। तो यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने इसमें मतलब चाइना को लेकर मतलब इस पर्टिकुलर मिशन में अपना लूनर सरफेस आयन टेस्टर दिया है, जबकि फ्रांस की स्पेस एजेंसी ने यहाँ पे कुछ इक्विपमेंट्स चाइना को प्रोवाइड करवाए हैं जिससे वो चांद के ऊपर में रेडॉन गैस जो है उसके मेजरमेंट कर पाएंगे। और केवल यहाँ पर यूरोपियन स्पेस एजेंसी और फ्रांस का रोल नहीं है, उसके अलावा इटली ने भी दोस्तों यहाँ पर अपना कंट्रीब्यूशन दिया है। इटली का लेज़र कॉर्नर रिफ्लेक्टर आपको देखने को मिलेगा और पाकिस्तान का आई क्यूब क्यू क्यूब सेट, ये भी यहाँ पर इस मिशन का हिस्सा है।
ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। ठीक है, तो जल्दी इस मिशन को लॉन्च किया जाएगा और इस मिशन के अंदर में लैंडर भी होने वाला है, रोवर भी होने वाला है। ठीक है, यानी कि लैंडर चांद पर उतरेगा, रोवर उस लैंडर में से निकलकर चांद पे से सैंपल कलेक्ट करके वापस अंदर आएगा और फिर उसके बाद में इस मिशन को वापस से पृथ्वी पर लेकर आया जा सकेगा। क्लियर चांगी 6 मिशन के बारे में? चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल भी एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हुआ क्या है, जो वाइस प्रेसिडेंट हैं जगदीप धनखड़ साहब, इन्होंने अभी उद्घाटन किया है twelfth general assembly of the Asian Buddhist conference for peace का। तो ऐसे कॉन्फ्रेंस को लेकर कई बार क्वेश्चंस बनते हैं दोस्तों, क्या है ये पूरा एशियन बुद्धिस्ट कॉन्फ्रेंस, कैसे यहाँ पर बना, हर एक डिटेल्स यहाँ पे डायरेक्टली गवर्नमेंट की साइट से आई है, कोई ऐसा वैसा आर्टिकल नहीं है ये। ए I R का है, ऑल इंडिया रेडियो का। आपको पता होगा कई बार टॉपर्स आपको बोलते हैं कि भाई आपके पास टाइम हो तो प्लीज़ आप ए आर एक और देख ले करो, आपने देखा होगा, कई बार सुना भी होगा। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, हर जगह पे कवर किया गया, लेकिन यहाँ पर एक गवर्नमेंट का डेटा है जिस वजह से हम इसको ज़्यादा डिटेल से डिस्कस करेंगे। क्या है एशियन बुद्धिस्ट कॉन्फ्रेंस, ये भी आपको जानने को मिलेगा। इसका पूरा नाम है Asian Buddhist conference for peace. ये आप देख पाओगे इस प्रकार से जो पूरा कॉन्फ्रेंस है इसकी बैठक हुई है। ये खबरों में इसलिए भी है क्योंकि जो भारत के वाइस प्रेसिडेंट हैं इन्होंने ही यहाँ पर इस बारहवें इस पर्टिकुलर बॉडी के असेंबली का उद्घाटन किया है न्यू दिल्ली के अंदर में, जिस वजह से न्यूज़ में है। तो चलिए अब फाइनली बात करते हैं इस ABCP के बारे में, Asian Buddhist conference for peace के बारे में। इस बॉडी को बनाया गया था 1970 के अंदर मंगोलिया में। मंगोलिया के अंदर एक जगह है उलान बतार, एग्जैक्टली वहां पर। ठीक है, तो ये जो पर्टिकुलर बॉडी बनाई गई है, इसको बनाने के पीछे का पूरा एक मूवमेंट था, एक वॉलंटरी मूवमेंट था। जो बुद्धिज्म के फॉलोअर्स थे उन्होंने यहाँ पर, जिसमें मॉन्क्स भी थे, ले मेंबर्स थे, सबने मिलकर यहाँ पर दोस्तों इसको बनाया। इस बॉडी का मेन मकसद ये था कि जो बुद्धिस्ट हैं वो अपना एफर्ट्स लगाएं और चारों तरफ एशिया के अंदर में एक शांति को बना सकें, शांति का विस्तार कर सकें। दूसरी चीज़ दोस्तों ध्यान रखना, ये जो बॉडी है ABCP, इस कॉन्फ्रेंस की जो प्रॉपर हेडक्वार्टर है वो भी बना हुआ है कहाँ पर, मंगोलिया में ही बना है। मंगोलिया में जो उलान बतार है वहीं पर इसका हेडक्वार्टर आपको नजर आएगा। ठीक है, बाकी इसका इतिहास देखेंगे इस बॉडी का, तो इस बॉडी को बनाया गया था कोल्ड वॉर पॉलिटिक्स के समय पर, जब कोल्ड वॉर चल रहा था, शीत युद्ध चल रहा था, तो उस समय पर शांति मूवमेंट के तौर पर, शांति बरकरार रखने के लिए, शांति बनाने के लिए इस पर्टिकुलर बॉडी को एस्टेब्लिश किया गया। और बॉडी को एस्टेब्लिश करने के लिए दोस्तों अलग-अलग जगह से कई सारे मेंबर्स आए। सोवियत यूनियन के मेंबर्स थे, श्रीलंका के बुद्धिस्ट लीडर थे, नेपाल के बुद्धिस्ट लीडर थे, सब साथ में आए और सब साथ में मिलकर ऑफिशियली इन्होंने Asian Buddhist conference for peace को बनाया 1970 में, जिसका परमानेंट हेडक्वार्टर मंगोलिया के उलान बतार में है।
ठीक है, फिर यहाँ पर क्या हुआ, इसमें और भी कंट्रीज़ का पार्टिसिपेशन होना स्टार्ट हुआ। मंगोलिया से बुद्धिस्ट आए, Japan, India, Laos, Vietnam, Cambodia, Bhutan, Russia, उसके अलावा यहाँ पर श्रीलंका, थाईलैंड, प्लस और रीजनल कंट्रीज थी एशिया की, ये सब यहाँ पर इसमें जुड़ने लगी। और आज के समय पर ये जो बॉडी है ये इतनी बड़ी हो चुकी है कि इसको यूनाइटेड नेशन के अंदर में जो इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल है, उस यूनाइटेड नेशन की इस बॉडी के एज अ ऑब्जर्वर बॉडी के तौर पर यहाँ पर इसको रखा गया है। यानी ये जो बॉडी है ये एक ऑब्जर्वर के तौर पर रजिस्टर हो चुकी है United Nation Economic and Social Council में, और ये 1988 में ही रजिस्टर हो चुकी थी। क्यों? क्योंकि इस बॉडी का एक मेन रोल हमने ये देखा कि ये कहीं ना कहीं जो ये मानवता है उसमें काफ़ी बड़ा कंट्रीब्यूशन दे रही है, शांति को बनाने में काफ़ी बड़ा कंट्रीब्यूशन देने में इसका एक महत्वपूर्ण रोल है। समझ गए? तो एबीसीपी को लेकर कोई क्वेश्चन आएगा, हेडक्वार्टर वगैरह पूछा जाएगा तो आप आराम से इसका आंसर दे सकते हैं। ठीक है, छोटी छोटी चीज़ें कई बार हम स्किप कर देते हैं लेकिन एग्जाम में क्वेश्चन मिल जाता है। तो मैंने हर एक एस्पेक्ट को कवर करने की कोशिश की है, मतलब ऐसा ना हो कि आपको ये वीडियो देखने के बाद इधर उधर भागने की जरूरत पड़े, यार यार ये रह गया वो रह गया, ऐसा ना हो। मेरी कोशिश ये है। और धीरे धीरे यहाँ पर थोड़ा और समय लगेगा, मतलब ऐसा नहीं ज़्यादा समय लगेगा, थोड़े दिन और आपको एक ऐसा वीडियो मिला करेगा जिसके बाद मतलब मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि आपको लास्ट में ना मंथली मैगजीन की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, आपकी मंथली मैगजीन रेफर करो, नहीं, आप इन पीडीएफ्स को रेफर कर सकते हो, उससे काम हो जाएगा। थोड़ा सा समय वेट करो, देखो काम करने में थोड़ा समय लगता है। मेरे पास कोई ज़्यादा बहुत बड़ी टीम नहीं है, ठीक है, थोड़े लोग हैं, तो अच्छे से यहाँ पर काम किया जाएगा, तो क्वालिटी में थोड़ा समय लगता है, ऑब्वियस सी बात है। नाउ ये जो आर्टिकल आपको दिख रहा है यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं श्रेष्ठ स्कीम के बारे में। GS paper number two, government policies and interventions के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, स्पेशली एजुकेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये जो श्रेष्ठ स्कीम है, पहली बात इसका फुल फॉर्म समझो। इसका फुल फॉर्म है scheme for residential education for students in high school in targeted areas. High school के अंदर बच्चों को सपोर्ट करने के लिए कुछ ही पर्टिकुलर एरियाज के अंदर ये स्कीम लेकर आई गई। ठीक है, तो श्रेष्ठ स्कीम ध्यान रखना, S R E S H T A, Shreshtha scheme. इसकी फुल फॉर्म आपको मैंने बताई दी है। क्लियर? तो दोस्तों यहाँ पर यह न्यूज़ में क्यों है? खबरों में इसलिए है क्योंकि जो हमारा सीबीएसई बोर्ड है, यानी कि central board of secondary education, उन्होंने हाल ही में कुछ इंस्ट्रक्शंस जारी करे गए हैं रेसिडेंशियल प्राइवेट स्कूल्स के लिए, जो भी स्कूल इस स्कीम में इंटरेस्टेड हैं बेसिकली उनके लिए। अब ये स्कीम है क्या? इस स्कीम का मेन मकसद है कि भाई कुछ बच्चों को, स्पेशली जो मेरिटोरियस स्टूडेंट हैं शेड्यूल कास्ट कम्युनिटीज से, उनको यहाँ पर बेस्ट प्राइवेट रेसिडेंशियल स्कूल का एक्सेस मिल सके, अच्छी पढ़ाई कर सकें। स्पेशली हम हायर एजुकेशन की बात कर रहे हैं। कोई बच्चा अगर एट्थ में है तो उसको नाइन्थ में लेकर आया जाए बेस्ट एजुकेशन के कैटेगरी में, और अगर वो टेंथ में है तो उसको इलेवेंथ में लेकर आया जाए। तो नाइन बेसिकली हम नाइन्थ और इलेवेंथ की बात कर रहे हैं, आपने ध्यान में रखना है।
होगा क्या इस स्कीम में? तो इस स्कीम का मेन मकसद है कि जो शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी से आने वाले कुछ मेरिटोरियस स्टूडेंट्स जिन्होंने बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस अपना दिया है, उनको स्कॉलरशिप्स प्रोवाइड करवाना। ठीक है, स्कॉलरशिप प्रोवाइड करवाना ताकि वो स्टडी कर सकें प्राइवेट स्कूल्स के अंदर में या एनजीओ वाले रेसिडेंशियल स्कूल्स में। लेकिन ये कौन से क्लास तक के, कौन से क्लास तक के लिए है, वो है नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक। ठीक है, नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक के बच्चे के लिए यहाँ पर ये स्कॉलरशिप प्रोवाइड करवाने की बात की है। तो ये जो स्कीम है इसका मेन जो एक्सपेक्टेशन है वो ये है कि भाई जो ये अमाउंट दिया जाएगा, लगभग three hundred sorry three thousand students का एडमिशन हम करवाएंगे क्लास नाइन्थ और एलेवेंथ में हर साल। ठीक है, ये हमारा मेन पर्पस होने वाला है। तो इस स्कीम का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो क्या है कि जो यहाँ पर गवर्नमेंट है वो यहाँ पर एजुकेशन सेक्टर में और ज़्यादा यहाँ पर जो लोग हैं उनका इन्वॉल्वमेंट लेकर आना चाहती है। इस स्कीम में एक चीज़ और होगी, ये जो वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन है उनके साथ में कोलैबोरेट करेगी ताकि बच्चों को एक प्रॉपर एनवायरनमेंट दिया जा सके और वो जो शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी से बिलोंग करने वाले लोग हैं उनके प्रॉपर डेवलपमेंट के साथ साथ उनके सोशो इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट के ऊपर में भी फोकस किया जा सके। सवाल यह है, ये जो श्रेष्ठ स्कीम है इसको इंप्लीमेंट कैसे किया जाएगा? तो इसकी इंप्लीमेंटेशन एजेंसी की बात करते हैं तो वह है department of social justice and empowerment. और ये जो पर्टिकुलर डिपार्टमेंट है दोस्तों, यही क्या करेगा, इसको लागू करने का काम करेगा। इस स्कीम को दो तरीके से हम लागू करेंगे। पहले यहाँ पर कुछ श्रेष्ठ स्कूल्स होंगे जिसमें सीबीएसई बोर्ड के, स्टेट बोर्ड के स्कूल्स होने वाले हैं। दूसरा यहाँ पर अगर आप देख पाओगे तो उसमें एनजीओ या जो वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं जो यहाँ पर स्कूल्स को रन कर रहे हैं, हॉस्टल्स को रन कर रहे हैं, वो वाला ऑप्शन भी इसमें प्रेजेंट होगा। समझ गए? ठीक है। लेकिन होगा क्या, इस श्रेष्ठ स्कीम के तहत जो आउटस्टैंडिंग स्टूडेंट्स होंगे, इन शेड्यूल्ड कम्युनिटीज से आने वाले बच्चे जिनका परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा शानदार है अलग अलग स्टेट्स में, यूनियन टेरिटरीज में, तो उनको सेलेक्ट किया जाएगा एक टेस्ट के माध्यम से जिसका नाम होगा नेशनल एंट्रेंस टेस्ट। फिर उनको यहाँ पर इस टेस्ट के माध्यम से स्कूल्स में प्रॉपर एजुकेशन मिलेगा, स्कॉलरशिप के साथ में सारे के सारे जो बेनिफिट्स हैं वो यहाँ पर गवर्नमेंट प्रोवाइड करवाने वाली है। ठीक है, तो श्रेष्ठ स्कीम क्या है, I hope दोस्तों आपको यहाँ पर ये जो क्लैरिटी है वो मिल चुकी है। स्पेशली आपसे क्वेश्चन बन सकता है तो जो हमारे यहाँ पर आ, कह सकते हो शेड्यूल्ड कम्युनिटीज़ हैं, स्पेशली उनकी हम शेड्यूल्ड कास्ट कम्युनिटीज़ हैं, स्पेशली हम उनकी बात कर रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट रेलिवेंट आर्टिकल पर। अच्छा हाँ, एक चीज़ और, इस स्कीम में एलिजिबिलिटी क्या होगी, कौन कौन सा बच्चा एलिजिबल होगा इस स्कीम के अंदर अप्लाई करने के लिए? ऐसा बच्चा जिसके माता पिता की जो आय है, इनकम है, वो ढाई लाख से कम है, ठीक है, और वो ऐसी कम्युनिटी से बिलोंग करता है, वो एलिजिबल होगा इस स्कीम में पार्टिसिपेट करने के लिए। या फिर केवल वो कैंडिडेट्स जो कि यहाँ पर पास कर चुके हैं या अपीयर कर रहे हैं क्लास एट्थ या नाइन्थ को, तब सॉरी क्लास एट्थ या टेंथ को, क्योंकि ठीक है, क्योंकि एट्थ पास करेगा तभी तो नाइन्थ में आएगा और टेंथ पास करेगा तभी तो इलेवेंथ में आएगा। तो बेसिकली हमारा main purpose nine to twelfth वाले सेक्टर को कवर करने का है। ये जो स्कीम है इसके अंदर में tuition fee, hostel fee, mess का सारा चार्जेस, ये सारी चीज़ें बच्चे को प्रोवाइड करवाई जाएंगी।
ठीक है, प्लस यहाँ पे जो स्टूडेंट्स होंगे उनके पास में ये भी एक ऑप्शन होगा, उनके वो मेरिट्स के ऊपर डिपेंड करेगा, मेरिट कैसी आती है, तो उस मेरिट के बेसिस पर वो अपना जो रेंज ऑफ स्कूल है वो यहाँ पर अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। समझ गए? चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। नाउ ये हमारा Editorial Discussion. आज के एडिटोरियल में The Hindu के कुछ इंपॉर्टेंट रेलिवेंट एडिटोरियल्स हैं, प्लस एक एडिटोरियल हिंदुस्तान टाइम्स का भी है जिसको ज़रूर से डिस्कस करेंगे। एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके पे बिल्कुल नहीं कर सकते। यहाँ पे दोस्तों बात की जा रही है डीआरडीओ के बारे में, और यहीं पर हम समझेंगे डीआरडीओ में आखिरकार क्या चैलेंजेस हैं और उन चैलेंजेस से कैसे निपटा जा सकता है। और आज का जो मेंस का क्वेश्चन है वो भी इसी आर्टिकल के ऊपर बेस्ड है, तो बहुत ध्यान से सुनना ताकि आप अच्छा सा आंसर लिख सको। हम बात करेंगे defence technology road map of India की। हुआ क्या, इस एडिटोरियल को यहाँ पर यह क्यों लिखा गया है शिशिर गुप्ता के थ्रू? इस एडिटोरियल को इसलिए लिखा गया क्योंकि देखो हुआ क्या कि जो एक हाई लेवल कमेटी है, एक कमेटी बनाई गई हमारे डिफेंस मिनिस्टर के थ्रू, ताकि वो कमेटी क्या कर सके, हमारा जो डीआरडीओ बॉडी है, defence research and development organisation, इस बॉडी का पूरी तरह से रिव्यू कर सके, बॉडी सही तरीके से काम कर रही है या नहीं कर रही है। तो इसके लिए यहाँ पर एक पर्टिकुलर कमेटी को बनाया गया। और हाल ही में जो विजय राघवन पैनल है, इन्होंने यहाँ पर यह भी सजेस्ट किया कि एक डिफेंस टेक्नोलॉजिकल काउंसिल, जिसको हमारे प्राइम मिनिस्टर चेयर करेंगे, ऐसा एक काउंसिल होना चाहिए जो कि हमारे देश की जो डिफेंस टेक्नोलॉजी है वो किस लेवल पर चल रही है उसको मॉनिटर किया जा सके। क्योंकि डीआरडीओ का मेन काम क्या है, जो हमारा डिफेंस है, कई सारे जो हथियार हैं, है ना, उनके ऊपर रिसर्च करना, उनको यहाँ पे प्रोड्यूस करना, ये मेन काम है डीआरडीओ का, सबको पता है। लेकिन अच्छे से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, इसको देखने के लिए कोई कमेटी नहीं है। तो वो कमेटी को रिसेंटली एस्टेब्लिश किया गया है, जिस वजह से ये मामला न्यूज़ में है। और यहीं पर राइटर बोलते हैं ये जो कमेटी बनाई गई है उसके पीछे की ज़रूरत क्या थी, पता है आपको? ज़रूरत ये थी कि पहला, रीडिफाइनिंग रूल्स। भाई इससे क्या होगा, कमेटी जब बन गई है तो वो लगा, लगातार रिकमेंडेशन तो दे सकेगी, बता सकेगी कि डीआरडीओ का रोल है क्या। कई बार डीआरडीओ में कुछ ऐसे अननेसेसरी टॉपिक्स हैं जिनके ऊपर रिसर्च किया जा रहा है, काम किया जा रहा है, जिनकी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर उन चीज़ों को समझाने के लिए, रिव्यू करने के लिए एक प्रॉपर बॉडी होगी। डीआरडीओ का सही रोल क्या है उसको दिखाने में एक बॉडी रहेगी। फिर पार्लियामेंट्री कमेटी 2019 में जो कमेटी है उन्होंने ये भी बोला था जो डीआरडीओ का परफॉर्मेंस है वो कहीं ना कहीं आज के समय पर गड़बड़ा रहा है और उसमें हमें ज़रूरत है चीज़ों को रीस्ट्रक्चर करने की, वापस से बदलाव करने की, उसके ऊपर थोड़ा सा यहाँ पर एक, एक कंट्रोल रखने की। तो इसलिए भी यहाँ पर एक कमेटी बनाई गई। फिर सीएजी की एक रिपोर्ट आई, उस रिपोर्ट में मतलब जो हमारे comptroller and auditor general of India होते हैं, उनकी रिपोर्ट ने सीधा सीधा डीआरडीओ की आलोचना की। क्यों? डीआरडीओ 20 ऐसे मिशन प्रोजेक्ट्स के ऊपर में काम कर रहा है, मतलब इसमें कैटेगराइज किया गया 20 मिशन प्रोजेक्ट्स सक्सेसफुल हैं, लेकिन फिर भी मतलब उन्होंने दिखाया काफ़ी सारे प्रोजेक्ट ऐसे हैं जो कंप्लीट हो चुके हैं, लेकिन फिर भी दोस्तों यहाँ पे वो अनकम्प्लीट है, मतलब उनमें फिर भी बहुत सारा काम बाकी है।
फिर ऐसे यहाँ पर एक कमेटी है, डॉक्टर पी रामाराव कमेटी। पहले क्या हुआ, जो डीआरडीओ है इन्होंने यहाँ पर एक कमेटी बनाई ताकि अपने ऑपरेशंस जो भी डीआरडीओ का काम चल रहा है उसको यहाँ पर अच्छे से देखा जा सके। डीआरडीओ के पास में कई सारे सजेशन आए, लेकिन सजेशन आने के बाद में भी डीआरडीओ हर सजेशन को इंप्लीमेंट नहीं कर पा रहा है। तो इसलिए भी हमें ज़रूरत है कि हम क्या कर सकें, कमेटी को लेकर आएँ। वो कमेटी हर चीज़ को, हर एक रोल को यहाँ पर समझेगा डीआरडीओ के, उसको देखेगा, अपने सजेशन देगा। और जो ये हाई लेवल कमेटी तैयार की गई है, जो विजय राघवन कमेटी है, इसका रिकमेंडेशन क्या है और सबसे अच्छे रिकमेंडेशन है। पहला रिकमेंडेशन यह है कि डीआरडीओ को अपने original research and development goal के ऊपर में फोकस करना चाहिए। ठीक है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर फोकस करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। प्लस हमारे देश का जो डिफेंस टेक्नोलॉजिकल रोड मैप है, इस पूरे मैप को तैयार करना होगा, एक प्लानिंग तैयार करनी होगी पूरी की पूरी डिफेंस टेक्नोलॉजी को लेकर, और डिसाइड करना होगा इसमें सबसे बड़े प्रोजेक्ट्स कौन से हैं, सबसे काम की सबसे अति महत्वपूर्ण ज़रूरत कौन सी है, पहले उसके ऊपर काम करना ज़रूरी है। फिर यहीं पर एक और रिकमेंडेशन है कि जो department of defence science and technology and innovation है, ये जो बॉडी है, इसको भी हमें एस्टेब्लिश करना चाहिए। ऐसा क्यों किया जा रहा है, इतना प्रेशर? रीज़न यह है कि दोस्तों डीआरडीओ का जो काम करने का तरीका है, जो फंक्शनिंग उसकी हो रही है, उसमें कुछ चुनौतियां हमको दिखनी शुरू हो चुकी हैं। जैसे प्रोजेक्ट में लगातार डिलेज हो रहे हैं, देरी पे देरी हो रही है। मैं आपको बताऊं, comptroller and auditor general of India ने 175 जो प्रोजेक्ट्स हैं इनकी प्रॉपर डिटेल रिपोर्ट निकाली और उन रिपोर्ट को निकालते हुए ये दिखाया कि इनमें से कई सारे प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जो सालों से बस खाली घिस रहे हैं, काम वगैरह इन पे अच्छा चल नहीं पा रहा है। एक एग्जाम्पल दिया गया हेलिना हेलीकॉप्टर का। तो हेलिना हेलीकॉप्टर ये एक एंटी टैंक मिसाइल है। अब क्या हुआ, Helina helicopter launch anti tank missile जो है ये दिसंबर 2010 में यहाँ पर काम शुरू हुआ, लेकिन इसकी जो डेडलाइन है फाइनली इसको टेस्ट करते करते 2022 आ गया, बहुत समय लग रहा है। एक और जो चैलेंज है वो डीआरडीओ के पास में प्रॉपर फंडिंग नहीं है, ये भी बहुत बड़ी दिक्कत है, क्योंकि इंडिया का जो पूरा डिफेंस बजट है उसमें केवल 6% का अमाउंट डीआरडीओ को रिसीव हो पाता है। फिर एक और प्रॉब्लम है इनएडिक्वेट प्रोडक्शन आउटपुट। डीआरडीओ का मेन काम है इन डिफेंस आइटम्स का प्रोडक्शन करना, लेकिन अभी भी यहाँ पर इतना हम आगे आ चुके हैं, लेकिन अभी भी इंडिया इंपोर्ट कर रहा है। जो भी हमारी डिफेंस की रिक्वायरमेंट्स हैं, ज़रूरत है, उसमें 70% अभी भी हम इंपोर्ट कर रहे हैं। ये खुद सिपरी की रिपोर्ट बताती है। सिपरी की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इंडिया जो है दुनिया का एक सबसे बड़ा आर्म इंपोर्टर है, इन हथियारों का इंपोर्टर है। 2018 से 2022 तक इंपोर्टर रहा। फिर आती है सब स्टैंडर्ड प्रोडक्शन की। तो देखो यहाँ पर जो हमारी आर्म्ड फोर्सेस हैं, इन्होंने कई बार ना कई सारे प्रोजेक्ट पिछले कुछ सालों में रिजेक्ट भी कर दिए हैं कि डीआरडीओ का जो प्रोडक्शन हुआ है, कई बार जो आइटम्स है वो इतने हाई लेवल के नहीं है, हाई क्वालिटी के नहीं है। इस चक्कर में आर्म्ड फोर्सेस ने पिछले 15 सालों में 70% प्रोडक्ट्स को रिजेक्ट किया।
ये कुछ चैलेंजेस हैं डीआरडीओ के फंक्शनिंग में। अब बात आती है वे फॉरवर्ड की, क्या इसका सोल्यूशन होना चाहिए। पहला, defence research and development council बनाना होगा। ये यहाँ पर राइटर ने सोल्यूशन दिया है, जिसमें हमारे टॉप मिलिट्री लीडर्स होंगे, साइंटिस्ट्स होंगे, जो कि स्पेशल फोकस रखेंगे डेवलपमेंट प्लान पर, लॉन्ग टर्म प्लान के ऊपर फोकस रख के चलेंगे। सही चीज़ है। दूसरा, हमें एक important focus research and development पे करना होगा, अमाउंट अच्छा खासा देना होगा। डीआरडीओ और जो हमारी आर्म्ड फोर्सेस हैं, एयरफोर्स, नेवी, ठीक है, आर्मी, इनके बीच में और डीआरडीओ के बीच में एक इंपॉर्टेंट लिंक होना चाहिए ताकि डीआरडीओ ज़रूरतों को समझ सके, आपस में मिलकर इनका एक कॉमन विजन रहे। फिर एक और चीज़ है, joint venture with selected foreign manufacturers. जो डीआरडीओ है इसको दूसरे जो विदेशी कंपनियां हैं उनके साथ में मिलकर कुछ नए नए प्रोडक्ट्स को डेवलप करना होगा। जैसे ब्रह्मोस हमने मिसाइल डेवलप की है रशिया के साथ मिलकर, ऐसे और भी प्रोजेक्ट्स बनाने होंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे बोला जा रहा है कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स जो यहाँ पर रिजेक्टेड हैं, खराब हैं, उनको हटाना होगा यार, जिनकी ज़रूरत नहीं है। रिडंडेंट प्रोजेक्ट्स, अननेसेसरी प्रोजेक्ट्स पे टाइम वेस्ट करना बेकार है और आपका पैसा भी खर्च हो रहा है। वही फंड हम दूसरी जगह पर जो हमारे लिए नेसेसरी प्रोजेक्ट्स हैं वहाँ पर खर्च सकते हैं। एक और वे फॉरवर्ड राइटर बोलते हैं कि भाई डीआरडीओ के जो साइंटिस्ट हैं उनकी सैलरी बढ़ाना भी हमारे लिए ज़रूरी है, क्योंकि हमारे देश के लिए काम कर रहे हैं और उनकी सैलरी बढ़ना एक बहुत बड़ी रिक्वायरमेंट हम समझते हैं। चलिए आगे आते हैं और देखते हैं आज के मेंस के क्वेश्चन को। आई होप आप लोगों ने बढ़िया तरीके से पूरे के पूरे आर्टिकल को सुना है। सुना है तो बढ़िया सा आंसर आप लिख सकते हो। 15 मार्क का क्वेश्चन है, 250 शब्दों में आपने लिखना है। सवाल क्या है? DRDO has not lived up to its expectation in achieving indigenization of defence equipment. जब हम लोग बात करते हैं डिफेंस एक्सपोर्ट की तो हम लोग डिफेंस एक्सपोर्ट में अभी भी काफ़ी पीछे हैं। अपने देश में ही अपने देश का सामान यूज़ करके डिफेंस इक्विपमेंट में काम करने के लिए अभी डीआरडीओ जो है, मतलब जो एक्सपेक्टेड लाइन थी उससे काफ़ी पीछे है, वहाँ तक अभी नहीं आ पाया है। तो इस सिचुएशन को देखते हुए आपने यहाँ पर क्रिटिकली बताना है कि आखिरकार इसके पीछे क्या-क्या फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं जिसकी वजह से परफॉर्मेंस अभी ज़्यादा बढ़िया नहीं है और हम क्या-क्या कर सकते हैं। आपने कुछ मेजर्स बताना है कैसे हम यहाँ पर इस पूरे सिचुएशन को इम्प्रूव कर सकते हैं। ठीक है, तो 250 शब्दों में आंसर लिखना है। एक बार हिंदी में रीड कर देता हूँ ताकि हिंदी माध्यम वाले एस्पिरेंट भी इसको अच्छे से पढ़कर एक बढ़िया सा आंसर लिख सकें। तो क्वेश्चन है, रक्षा उपकरणों का स्वदेशीकरण हासिल करने में डीआरडीओ अपनी उम्मीदों पर खरा नहीं उतरा है। इसके निम्न इष्टतम प्रदर्शन के लिए जिम्मेदार कारकों की आलोचनात्मक जांच कीजिए और इसे सुधारने के उपाय सुझाएं। 250 शब्दों में आंसर लिखने के बाद में कहां पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहां पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education mains group. जैसे आप फुल फॉर्म लिखोगे मेरा टेलीग्राम चैनल मिलेगा, जहां पे ऑलरेडी 78,000 के आसपास लोग जुड़ चुके हैं। आप भी जुड़कर अपने आंसर्स को लिखकर वहां पे सबमिट कर सकते हो।
अपने आंसर को जो आप सबमिट करोगे तो साथ ही साथ एक छोटा सा काम और करना है, एटलीस्ट सभी लोगों को दो दो आंसर्स रिव्यू करना है। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करोगे बहुत सारे फायदे होंगे आपको भी और सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो आप अपने नोट्स में इंक्लूड कर सकते हो। सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती है तो आप उनको बता सकते हो कि यहाँ यहाँ पर इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। समझ गए? आगे आते हैं नेक्स्ट एडिटोरियल पर। ये एडिटोरियल जिसको हम पिछले दो दिनों से रोक के चल रहे थे, आज यहाँ पे फाइनली इसका डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों रिसेंटली यहाँ पर जो टेंथ स्केड्यूल है वो यहाँ पर न्यूज़ में आया हुआ है। तो क्या है टेंथ स्केड्यूल, इसको लेकर UPSC डायरेक्टली एक प्रश्न पूछ चुका है प्रीलिम्स के अंदर में। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है, आगे मैं आपको बताऊंगा। टेंथ स्केड्यूल के बारे में जानेंगे, लेकिन हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों महाराष्ट्र की असेंबली में पिछले कुछ समय पर कई सारे बदलाव हुए। ठीक है, हुआ क्या कि यहाँ पर एक केस गया और महाराष्ट्र की जो असेंबली के स्पीकर हैं उनने यहाँ पर यह बोला, देखो रिसेंटली क्या होता है ना, जो महाराष्ट्र की प्रॉपर असेंबली है वहाँ पर जो उद्धव ठाकरे हैं, ठीक है, उद्धव बाला साहब ठाकरे, वो यहाँ पर चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे, ठीक है, एमएलए का सपोर्ट उनके पास में था। लेकिन फिर एकदम से क्या हुआ, इन्हीं की पार्टी के यहाँ पर जो एकनाथ शिंदे साहब हैं, तो एकनाथ शिंदे ने यहाँ पर क्या किया, जो यहाँ पर जो एमएलएज हैं वो एमएलएज का सपोर्ट जो है अपनी साइड खींच लिया और बीच में कई सारे एमएलएज इनके साथ में मिलकर निकल भी गए थे। तो जो मैक्सिमम एमएलए का सपोर्ट था उद्धव बाला साहब ठाकरे के साथ में, वो जो सपोर्ट है वो पहुंच गया एकनाथ शिंदे के साथ। और आपको पता है कोई भी मुख्यमंत्री अगर पद पर बैठा है तो वो एमएलए के वोट, एमएलए के सपोर्ट की वजह से बैठा हुआ है, और जैसे ही वो सपोर्ट हटा उसको ये पद छोड़ना पड़ेगा। और यही हुआ, जो एमएलए का सपोर्ट है वो यहाँ पर इनकी पार्टी से हटा और ये सब मिलकर यहाँ पर एकनाथ शिंदे साहब के साथ में चले गए। ठीक है, ये बात आपको क्लियर हो गया। तो मैक्सिमम एमएलए छोड़कर इनके साथ में चले गए, तो यहाँ पर जो सपोर्ट था उद्धव बाला साहब ठाकरे के पास में वो हटा, चीफ मिनिस्टर के पद से हटा दिए गए। और अब यहाँ पर प्रधान सॉरी जो मुख्यमंत्री हैं, जो चीफ मिनिस्टर है महाराष्ट्र के, वो हैं एकनाथ शिंदे साहब, बीजेपी से एसोसिएटेड आपको यहाँ पर ये देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, बात क्लियर हुई। अब जो ये पूरा मैटर है इसी में टेंथ स्केड्यूल जो है वो न्यूज़ में आया हुआ है। इसको हम लोग एंटी डिफेक्शन लॉ के नाम से भी जानते हैं। तो इस पूरे आर्टिकल में यही बताया गया है कि भाई यहाँ पर क्योंकि क्या इतना आसान है सरकार बदलना, क्या एमएलएज अगर यहाँ पर इस तरीके से एक पार्टी छोड़ के दूसरी पार्टी ज्वाइन कर लेंगे, जिसको हम डिफेक्शन बोलते हैं, दल बदल बोलते हैं, क्या ये करना इतना आसान है? तो वो समझेंगे हम क्या है ये डिफेक्शन और इसके खिलाफ क्या प्रावधान है, क्या क्या एक्सेप्शन है और क्यों यहाँ पर एकनाथ शिंदे साहब के साथ में सपोर्ट बना रहा, मतलब ये सरकार चला रहे हैं, उसके पीछे का रीजन क्या है। क्योंकि एमएलएज यहाँ पर छूट कर अगर इस पार्टी को छोड़कर इनके साथ में ज्वाइन करे तो एमएलए को यहाँ पर डिस्क्वालीफाई कर देना चाहिए था, हटा देना चाहिए था। क्यों नहीं हुए डिस्क्वालीफाई, उसके पीछे का रीज़न भी हम समझेंगे। तो किस बेसिस पर इनको सपोर्ट मिला, एंटी डिफेक्शन लॉ क्या है, एंटी डिफेक्शन का इतिहास क्या है, ये हर एक चीज़ दोस्तों यहाँ पर डिस्कस की गई है। तो चलिए यहाँ पर एक एक करके सारे एस्पेक्ट्स को जानते हैं। पता है एक बार upsc ने क्वेश्चन क्या पूछा था, आप 2014 का प्रीलिम्स का पेपर उठा के देख सकते हो। क्वेश्चन ये था, which one of the following schedules of the constitution of India contains provisions regarding anti defection. हमारे भारत के संविधान में कौन से शेड्यूल के अंदर में एंटी डिफेक्शन को लेकर प्रावधान मेंशन है, तो आप देख पाओगे वो है टेंथ शेड्यूल। ऐसा एक सरल सा क्वेश्चन 2014 के अंदर में ऑलरेडी पूछा जा चुका है। ठीक है, फिलहाल के लिए हम बात कर रहे हैं अभी एंटी डिफेक्शन की, तो आओ समझते हैं क्या है ये। तो हमारे भारतीय संविधान का जो ये टेंथ शेड्यूल है, इसको हम लोग एंटी डिफेक्शन लॉ के नाम से भी जानते हैं। इसको हमारे संविधान में लाया गया 1985 में। कब? 1985 में। और 1985 में दोस्तों ये अमेंडमेंट के जरिए लेकर आया गया था, जिसको हम जानते हैं फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के नाम से। बावनवां संशोधन किया गया था। ठीक है, क्यों? क्योंकि उससे पहले अगर आप देख पाओगे तो काफी सारे एमएलएज इधर इस पार्टी से उस पार्टी में, उस पार्टी से इस पार्टी में, ऐसे यहां पर दल बदल करते रहते थे। तो इस चक्कर में इस पूरे सिनेरियो को देखते हुए इस दल बदल के खिलाफ में यहां पर एक कानून लेकर आया गया, वो था एंटी डिफेक्शन लॉ। 1985 में इसको लाया गया और इस लॉ के अंदर में यह मेंशन कर दिया गया कि अब अगर कोई एमएलए या यहां पर मतलब जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स हैं या स्टेट लेजिस्लेचर के मेंबर्स हैं, वो अगर इस प्रकार का डिफेक्शन अब अगर करते हैं, इस तरीके से पार्टीज को बदलते हैं, तो उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो ये चीज दोस्तों यहां पर प्रोविजन के अंदर मेंशन कर दी गई। लेकिन ध्यान रखना, तो आप यहीं पे यही सवाल आएगा आपका कि जब हमारे पास में लॉ है डिस्क्वालीफाई कर दिए जाएंगे, तो ये जो एमएलएज एक साथ यहां पर एक पार्टी को छोड़कर हटकर यहां पर एकनाथ शिंदे साहब के पास में पहुंचे, तो इसके पीछे का रीजन क्या था, यहां पे क्यों डिस्क्वालीफाई नहीं किया गया? उसके पीछे का रीजन यह है कि दोस्तों इस लॉ के अंदर में एक एक्सेप्शन भी है, एक अपवाद भी है, यानी एक छूट भी दी गई है। अब वो अपवाद क्या है मैं आपको थोड़ा सा वो भी बता देता हूं। वो यह है कि देखो नाइन्टी फर्स्ट, ठीक है, नाइन्टी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आया, नाइन्टी फर्स्ट इक्यानवा जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट होता है 2003 में, ये एक और बदलाव हुआ। और इस बदलाव के अंदर में ये बोला गया कि भैया एक छूट है, जो एमएलएज हैं, अगर एक दो एमएलएज हैं और वो इस तरीके से पार्टीज को बदल के दूसरी पार्टी में ज्वाइन होते हैं तो उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। लेकिन अगर पूरे पार्टी में जितने भी मेंबर हैं, पूरे पार्टी के जितने भी मेंबर हैं और उसके दो तिहाई मेंबर, टू थर्ड मेंबर्स एक साथ पार्टी को छोड़कर किसी दूसरे पार्टी में मर्ज हो जाते हैं तो वो वैलिड है, तो वो कानून के नज़र में वैलिड है, ठीक है, वो माना जाएगा। तब यहाँ पर कोई रोल नहीं है भैया, जिस पार्टी को छोड़कर चले गए कुछ नहीं कर सकते। वही केस यहाँ पे हमको देखने को मिला। तो कोई भी पॉलिटिकल पार्टी है, उसके अगर जितने भी मेंबर्स हैं, अगर उसके दो तिहाई मेंबर जितने भी मेंबर हैं वो उसको लिख दो और यहाँ पर इंटू टू बाई थ्री कर दो, जो भी आपका निकल कर आएगा। इतने मेंबर्स अगर ये पार्टी छोड़कर निकल कर जाकर किसी दूसरे पार्टी को मर्ज कर लेते हैं तो वो वैलिड है, उसमें कोई कार्रवाई नहीं होगी, उसमें कोई एमएलए डिस्क्वालीफाई नहीं होगा, क्योंकि एक साथ बहुत सारे एमएलए चले गए, एक साथ सपोर्ट छूट गया और दूसरे पार्टी में जाकर मर्ज हो गया। समझ गए? अब सवाल यह है डिस्क्वालीफाई करने की पावर होती किसके पास में? अगर इक्का दुक्का एमएलए यहाँ पर अगर इधर उधर दल बदल कर रहा होता तो उसको डिस्क्वालीफाई करने की पावर हमारे स्पीकर के पास में ही है। समझ गए इस बात को? बात क्लियर हो गई दोस्तों? I hope आपको हर एक चीज़ बढ़िया तरीके से समझ में आ चुकी है। अब वही चीज़ यहाँ पर दोस्तों एक्सप्लेन की गई है एंटी डिफेक्शन लॉ के अंदर में। तो एंटी डिफेक्शन लॉ क्या है आप देख पाओगे, एक ऐसा कानून, हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन जो कि इलेक्टेड मेंबर्स को दूसरे पॉलिटिकल पार्टीज को ज्वाइन करने से रोकता है, ठीक है। अब इस एंटी डिफेक्शन लॉ को लेकर जो सारे प्रोविजंस हैं दसवें स्केड्यूल के अंदर में इंसर्ट करे गए कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर 1985 में, यहीं पर सारे प्रोसेस बताए गए। उसके अलावा यहीं पर कुछ चिंताएं भी दिखाई गई कि भैया जो एंटी डिफेक्शन लॉ है, है ना, उसको लेकर कुछ कंसर्न जताए गए कि भाई जो स्पीकर है, स्पीकर कभी भी समय ले लेगा, है ना, क्योंकि यहाँ पर कोई टाइम लिमिट नहीं है डिसीजन वगैरह लेने की, तो लंबा समय तक यहाँ पर रोका जा सकता है। मतलब कई सारे यहाँ पर इस प्रकार के कंसर्न्स हैं, ठीक है। और सवाल यह है कि किसको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है, तो एक इलेक्टेड मेंबर जो अपनी पार्टी से जानबूझकर अपनी मेंबरशिप को छोड़ रहा है तो उसको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है, या फिर एक मेंबर जो कि यहाँ पे अपने पार्टी को पूरी तरह से यहाँ पर आप कह सकते हो उसके डायरेक्टिव्स में, उसके डायरेक्टिव्स के अगेंस्ट में चल रहा है, विप को इग्नोर कर रहा है, या फिर यहाँ पर कह सकते हो एक इंडिपेंडेंट मेंबर जो कि एक पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर लेता है इलेक्ट होने के बाद में, तो उस केस में भी यहाँ पर डिस्क्वालीफाई हो सकता है। या फिर एक नॉमिनेटेड मेंबर जो कि एक पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करता है अपने नॉमिनेट होने के छः महीने बाद, तो भी यहाँ पर इसको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। यहीं पर एक अपवाद एक्सेप्शन है, जैसे मैंने बोला इस लॉ में एक्सेप्शन यह है कि यह लॉ हर केस में लागू होगा, लेकिन अगर एक पॉलिटिकल पार्टी के दो तिहाई मेंबर एक साथ निकलकर दूसरे पॉलिटिकल पार्टी को मर्ज कर लेंगे तो ये यहाँ पर अपवाद के तौर पर वैलिड माना जाएगा, ये सही है। यही केस हमको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, जिस वजह से ये न्यूज़ में है एंटी डिफेक्शन लॉ। क्लियर हो गया दोस्तों, नव आगे आते हैं। अब देखो आज के न्यूज़पेपर में पेज नंबर एट पर एक और आर्टिकल प्रेजेंट है, बेसिकली एडिटोरियल है, जिसको जीएस पेपर नंबर टू एजुकेशन से लिंक करेंगे। कल हम ऑलरेडी इस एडिटोरियल को डिस्कस कर चुके हैं या आर्टिकल को डिस्कस कर चुके हैं। आपको पता होगा कि अभी रिसेंटली एसर की रिपोर्ट आई है, ठीक है, जिसकी यहाँ पर चर्चाएं हो रही हैं। एसर मतलब annual status of education report. तो इस एडिटोरियल के अंदर में यही मेंशन किया गया है कि जो एसर की रिपोर्ट आई है इसने कई सारी चौंकाने वाले आंकड़े हमारे सामने रख दिए हैं। जैसे पहला चौंकाने वाला आंकड़ा यह है कि जो छोटी क्लास के बच्चे हैं जिनकी उम्र चौदह से सोलह साल है, आधे से ज़्यादा बच्चे इंडिया में वो मैथ्स में स्ट्रगल कर रहे हैं, मैथ्स की प्रॉब्लम्स प्रॉपर सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं।
जेंडर गैप थोड़ा सा कम हुआ है, स्मार्टफोन्स लोगों के पास में पहुंचे हैं, स्मार्टफोन्स का जो यूज़ है वो भी यहाँ पर इंक्रीज हुआ है, है ना। ये सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। तो एडिटोरियल में एट द लास्ट में आपको बिल्कुल मेजर कॉन्टेक्स्ट बताता हूँ कि मेजर निचोड़ क्या है। निचोड़ यह है कि भाई देखो, हमारे पास में राइट टू एजुकेशन एक्ट है 2009 का, हर एक बच्चे के लिए, छोटे बच्चे के लिए जो एजुकेशन उसको कंपलसरी किया गया है। लेकिन वो जो एजुकेशन के नाम पे एजुकेशन होनी भी तो चाहिए, क्योंकि यहाँ पर बच्चा क्लास में धीरे धीरे पास हो होकर आगे बढ़ रहा है, लेकिन उसे पुरानी क्लास का कुछ नहीं आता, कुछ भी नहीं पता, लेकिन वो क्लासेस में पास हो रहा है, जो कि उसको आगे जाकर प्रॉब्लम फेस करवाएगा। तो वही चीज़ यहाँ पर बताई गई कि भाई यहाँ पर बच्चे इतनी आगे आ चुके हैं, एट्थ में नाइन्थ में आ चुके हैं, लेकिन उनको basic standard class third fourth के जो मैथ्स है वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पा रहे हैं। तो एक प्रॉब्लम यहाँ पर ये है जिसको यहाँ पर टैकल करना ज़रूरी है। तो एसर क्या है, एक annual citizen led household survey है। पूरा सर्वे आता है जिसका मेन मकसद होता है ये बताना बच्चों की स्थिति है क्या गांव वाले क्षेत्र में, शहर वाले क्षेत्र में, स्पेशली एजुकेशन को लेकर यहाँ पर क्या स्थिति है वो ये बताने का काम करता है, है ना, कि बेसिक रीडिंग में बच्चे कैसे हैं, मैथमेटिक्स में कैसे हैं। तो इन सब चीज़ों का data national level, district level का कलेक्ट करके हमको ये प्रोवाइड करवाता है, ठीक है। बाकी आज के न्यूज़पेपर में एक और आर्टिकल प्रेजेंट है जिसको हम डिस्कस नहीं करेंगे। क्यों? आर्टिकल तो इंपॉर्टेंट लग रहा है, ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं यार। देखो 12 जनवरी का वीडियो ओपन करना, मैंने सारा डेटा यहाँ पे डाल दिया, ये पूरा आर्टिकल सेम टू सेम है, ज्यादा मतलब एक परसेंट का भी फर्क नहीं है। एक परसेंट का फर्क होता तो मैं आपको यहाँ पे बता देता कि भैया ये पढ़ लेना। हुआ क्या है, 12 जनवरी 2024 का वीडियो देख लेना, यूट्यूब पर जाओ, 12 जनवरी 2024 The Hindu by Deepak Yadav डाल देना, आपको वीडियो मिल जाएगा मेरा। वीडियो ओपन करना और 17 मिनट 10 सेकंड पर पहुंच जाना, ये आर्टिकल शुरू हो जाएगा और उसका डिस्कशन पूरा देख लेना, आपको मजा आ जाएगा समझ कर एग्जैक्टली पूरा मैटर क्या चल रहा है जेनेटिकली मॉडिफिकेशन क्रॉप्स को लेकर, क्या होती हैं क्रॉप्स, क्या है जेनेटिकली मॉडिफिकेशन मस्टर्ड, इसको लेकर क्या क्या संबंधित दिक्कतें आज के समय पर देखने को मिल रही हैं, हर एक चीज डिस्कस की गई है, तो आप उसको रेफर कर सकते हैं प्लीज। तो अब आते हैं हम लोग अपने प्रैक्टिस टेस्ट के ऊपर में। आपने अगर पूरे लेक्चर को बढ़िया तरीके से सुना है तो देखते हैं यहाँ पर आपका कंसंट्रेशन लेवल किस स्तर पे था, ठीक है। तो आपका टेस्ट यहाँ पर लिया जा रहा है और चेक करना अपना जो स्कोर है उसको नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना। तो क्वेश्चन नंबर वन, जो चांगी सिक्स मिशन है इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो क्या है वो आपने बताना है। Option number A, to search for exoplanets, हमारे सोलर सिस्टम के बाहर एक्सोप्लैनेट्स की खोज करना, या फिर जो वीनस का जियोलॉजिकल और वॉल्केनिक एक्टिविटी है उसकी स्टडी करना, या फिर चांद के साउथ पोल से सैंपल को वापस लेकर आना, या फिर जो हमारी एक जीवन है मार्स के ऊपर में उसको एक्सप्लोर करना।
तो बताओ चारों में से एक मेन ऑब्जेक्टिव क्या है चांगी सिक्स मिशन का, इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है with reference to Asian Buddhist Conference for Peace. तो एबीसीपी को लेकर दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला, ये जो बॉडी है ये एक वॉलंटरी मूवमेंट है हमारे बुद्धिज्म के फॉलोअर्स का, जिसमें मॉन्क्स और ले मेंबर्स दोनों थे। सेकंड, इसका जो हेडक्वार्टर है वो हिमाचल प्रदेश के अंदर धर्मशाला में है। तो बताओ दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option number A one only, B two only, C दोनों सही है या डी दोनों के दोनों गलत हैं। अगेन एक ही बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन। एक और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन यहाँ पे आपसे दोस्तों श्रेष्ठ स्कीम के बारे में पूछा गया है। Scheme for residential education for students in high school in targeted areas. तो श्रेष्ठ स्कीम अक्सर न्यूज़ में रहती है, इसका मेन मकसद क्या है आपने ये बताना है। ऑप्शन नंबर ए, एक जो क्वालिटी एजुकेशन है बच्चों को उसका एक्सेस प्रोवाइड करवाना, स्पेशली वो बच्चे जो इकोनॉमिकली डिसएडवांटेज बैकग्राउंड से आते हैं। या option number B, cultural exchange को प्रमोट करना रेसिडेंशियल स्कूल्स में। या ऑप्शन सी, स्कॉलरशिप प्रोवाइड करवाना मेरिटोरियस स्टूडेंट्स जो कि शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं हायर एजुकेशन के लिए। और नंबर डी, यहाँ पर क्या करना है, एक्सक्लूसिवली केटर टू स्टूडेंट्स, ऐसे बच्चे जो कि यहाँ पर डिसेबिलिटी से गुजर रहे हैं उनको लेकर यहाँ पर सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पे रिजॉल्व करना है रेसिडेंशियल स्कूल्स में। तो बताओ यहाँ पर श्रेष्ठ स्कीम का जो मेन पर्पज़ है वो है क्या, इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए। नाउ अगला क्वेश्चन बात करता है नेशनल एसेंशियल डायग्नोस्टिक्स लिस्ट को लेकर। तो इस पर्टिकुलर लिस्ट को लेकर दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला, इस लिस्ट के अंदर में जो भी इंपॉर्टेंट डायग्नोस्टिक हैं उसको इंक्लूड किया गया, लेकिन ये जो डायग्नोस्टिक टेस्ट हैं वो केवल और केवल नॉन कम्युनिकेबल डिजीज से संबंधित होते हैं। क्या ऐसा कुछ है? या ऑप्शन नंबर बी, इंडिया जो है पहला देश बन चुका है जो कि इस लिस्ट को रिलीज कर रहा है। तो बताओ दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option number A one only, B two only, C दोनों सही है या डी दोनों के दोनों गलत हैं। तो दोस्तों ये थे हमारे सारे के सारे क्वेश्चंस। आई होप आप लोगों ने सभी क्वेश्चंस को सही सही अटेम्प्ट किया होगा। ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, थोड़े बहुत क्वेश्चन ही है। सही अटेम्प्ट किया होगा, चेक करते हैं। मैं आपको एक एक करके सभी का आंसर देता हूँ, आप रीमैच करना, देखना कितने सही किए और कितने गलत किए हैं। तो आखिरी वाले क्वेश्चन से शुरू कर लेते हैं। पूछा गया था नेशनल एसेंशियल डायग्नोस्टिक लिस्ट को लेकर, बताओ दोनों स्टेटमेंट से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला वाला तो गलत है, दूसरा वाला सही है। गलत क्यों है? क्योंकि दोस्तों इस लिस्ट में केवल नॉन कम्युनिकेबल डिजीज ही नहीं, कम्युनिकेबल डिजीज के टेस्ट को भी कवर किया गया है, पढ़ाया था। तो पहला स्टेटमेंट हो गया गलत। दूसरा सही है, हाँ इंडिया पहला कंट्री है जो इस लिस्ट को रिलीज कर रहा है, that is why option number B two only is the correct answer. फिर आपसे अगले क्वेश्चन पूछा गया श्रेष्ठ स्कीम को लेकर, बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। <laughs> ये ऑप्शन जो है गलत लग गया है, डी वाला नहीं सी वाला सही है, ठीक है। ये जो श्रेष्ठ स्कीम है इसका मेन मकसद क्या है कि जो स्कॉलरशिप है मेरिटोरियस स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करवाना, स्पेशली शेड्यूल कास्ट वाले कम्युनिटीज़ के स्टूडेंट्स को, ताकि वो हायर एजुकेशन के लिए आगे जा सकें। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। फिर अगले प्रश्न में पूछा गया एपीजीपी को लेकर, तो एपीसी एपी सॉरी एबीसीपी को लेकर, तो इसमें दो स्टेटमेंट है, में से कौन सा सही है? तो केवल पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा गलत है। दूसरा वाला गलत क्यों है? क्योंकि एबीसीपी का जो हेडक्वार्टर है वो हिमाचल प्रदेश धर्मशाला में नहीं है, आपको पढ़ाया था, जरा कहाँ पर है बताना जरा नीचे कमेंट सेक्शन में नाम, देखते हैं कितने मेमोरी पावर के साथ में आपने इन सब चीज़ों को सुना है। फिर यहाँ पे पूछा गया चांगी सिक्स मिशन के बारे में, ये बताओ ये जो मिशन इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है, इसका मेन ऑब्जेक्टिव है चांद के साउथ पोल पर जाना और वहाँ से सैंपल्स को कलेक्ट करके वापस से पृथ्वी पर लाकर आना, ताकि जा उसकी हम डिटेल से स्टडी कर सकें। ठीक है, तो ये था हमारा पूरा का पूरा डिस्कशन। आगे आते हैं प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन पर। तो 2015 का क्वेश्चन था। क्वेश्चन ये था कि बताओ कौन सा देश है साउथ वेस्ट एशिया का जो कि मेडिटेरेनियन सी के साथ में बॉर्डर्स को शेयर नहीं करता है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी जॉर्डन। क्योंकि बाकी देश सीरिया, लेबनान, इजराइल को देखोगे तो दोस्तों ये हमारा पूरा मेडिटेरेनियन सी आपको दिख रहा है। तो सीरिया भी मेडिटेरेनियन सी से बॉर्डर शेयर करता है, इजराइल भी, लेबनान भी। बचा कौन सा? जॉर्डन, जो कि इजराइल के जस्ट पीछे है। तो जॉर्डन का कोई भी बॉर्डर यहाँ पे मेडिटेरेनियन सी के साथ में नहीं लगता है। दैट इज वाई जो ऑप्शन नंबर बी है वो हमारा सही उत्तर है। फिर इस प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन के बाद में अगर हम देखेंगे तो हमारे पास में जो मैप का क्वेश्चन था जो स्टार्टिंग में आपको दिया गया था, नौरू देश को आपने मैप में देखना है। तो नौरू देश की जब बात करना दोस्तों तो यहाँ पर आप देख पाओगे ये हमारा पैसिफिक ओशन है, यहाँ पर कई सारे आइलैंड कंट्रीज हैं, ये आपको नौरू देश देखने को मिल जाएगा। नौरू की कोई भी ऑफिशियल कैपिटल नहीं है, ठीक है। नौरू की जब बात करते हैं तो आसपास कई सारे कंट्रीज आपको तुवालू वगैरह देखने को मिल जाएगा, पपुआ न्यू गिनिया देखने को मिल जाएगा, ऊपर मार्शल आइलैंड्स हैं, नीचे किरीबाती है, इस प्रकार से कई सारे आइलैंड कंट्रीज आपको यहाँ पे नजर आएंगी। और पैसिफिक ओशन में ये वो कंट्रीज़ हैं, आइलैंड कंट्रीज़ हैं जो लगातार धीरे धीरे यहाँ पर पानी में समाती भी चली जा रही हैं, आपको पढ़ाया गया था, ठीक है। तो इसके आसपास कई सारे आइलैंड्स हैं, कुछ बड़े आइलैंड्स हैं, फॉर एग्जांपल ऑस्ट्रेलिया भी आपको नजर आएगा, न्यूजीलैंड भी नजर आएगा, बड़े बड़े आइलैंड्स भी हैं, है ना, ये भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो नौरू के बारे में ध्यान रखना है। चलिए आगे आते हैं, ये इसका बड़ा मैप हो गया। बाकी करते हैं लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।